मशकार दोस्तों हमारे चैनल में आपका बहुत स्वागत हैं다고 माइक को दही पुरी की रैशिपी बताB करते हैं कि यहल्य पानी पूरी लिए इस टाइब से इस टाइब से पानी पूरी ले लेंगे आज हम आपको दाइपूरी की रेसिपी बता रहें कि दाइपूरी कैसे बनती है इसकी बहुती अच्छी और डेस्टी और आसाल विधी बताएंगे इस टाइप से सभी पानी पूरी को इस टाइप से होल कर देंगे सभी को इस टाइप से खुल करके रख देंगे हम कि देखें इस टाइप से सभी में हम आलू का मसाला लगा लेंगे सभी पानी पूरी के हमने 10 से 12 पानी पूरी लिए सबी में हम आलू एट कर रहे हैं इस टाइप से सभी में आलू का मसाला एट कर देंगे देखिए दही एट करेंगे अब सब में इस टाइप से दही एट कर देंगे सभी में अच्छे सदही एट कर रहे हैं काला नमक एट कर देंगे सभी पर देखिए काला नमक एट कर दिया सब पर बलैक पेपर एट करेंगे काली मिर्च पाउडर भी बना सकते हैं उसको बलैक पेपर एट कर दिया सब में अच्छे से जीरा पाउडर जीरे को अच्छे तवेप सेट के पीस के पाउडर बना रख आया है जीरा पाउडर एट कर दिया सब में बारिक से वेट करेंगे अब यह देखे बारिक से वेट कर दिया सब में अच्छे से थोड़ा थोड़ा बारिक से वेट किया है इस टैब से सभी में बारिक से वेट कर दिया उसके बाद गिरिन चटनी, धनिय पुदिने और थोड़ा सा हरी मिर्च को मिक्स करके अच्छे से पीछ के बना रखिए गिरिन चटनी, सभी पानी पूरी में थोड़ा थोड़ा गिरिन चटनी एट कर देंगे, यह देखिए इस टाइब से गिरिन चटनी एट कर दिया, आपक पूरी अच्छी तरीके से कम्प्लेट करके इसको धई पूरी में कनवर्ट किया है यह देखिए धैपूरी बनाया है सब कामनें अच्छे से अधर कर दिया आखरी में एक और शन के लिए बहुत अच्छा ओधे जा कि और देखिये इस टाइप से आप दही पूरी तयार कर लिए तो इसी टाइप से आप दही पूरी बनाईए दोस्तों इसका बहुती अच्छा टेस्ट आएगा बहुती आसान रेसिप यह बड़ी आसानी से आप घर पे दही पूरी बना सकते हो हमारे वीडियो आपको अच्छा लगता है लाइक शेर सब्सक्राइब करना हमारे रोज नएने वीडियो देखना दैनी बाद